हेलो, नमस्कार, अभिनंदन, आभार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel आवाज़ India पर। और आज हम बात करने वाले हैं देश के शिक्षित बेरोजगार युवाओं के बारे में। जी हाँ, देश में बहुत से शिक्षित युवा ऐसे हैं जो कि बेरोजगारी जैसी समस्याओं का सामना कर रहे हैं और ऐसे में उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से एक नया कदम उठाया गया है। उत्तर प्रदेश बेरोजगारी भत्ता 2021 में कुछ नए बदलाव आए हैं जिनके बारे में हम आज आपको इस वीडियो में बताना चाहते हैं। जी हाँ, उत्तर प्रदेश बेरोजगारी भत्ता के तहत प्रदेश के युवाओं को 1000 से लेकर डेढ़ हजार रुपए तक की आर्थिक सहायता प्रदान की जा रही है ताकि वे किसी भी आ, सरकारी नौकरी या प्राइवेट नौकरी के लिए ऑनलाइन या ऑफलाइन आवेदन कर सकें। जी हाँ, यहाँ आपको बताना चाहेंगे कि पैसों की तंगी के कारण बहुत से युवा ऐसे हैं जो कि ऑनलाइन या ऑफलाइन आवेदन नहीं कर पाते हैं या फिर अपने इंटरव्यू के लिए पहुंच नहीं पाते हैं। तो ऐसे बेरोजगार युवाओं को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए सरकार की ओर से उठाया गया एक बेहतरीन कदम है। देश के या राज्य के इंटरमीडिएट से लेकर स्नातक के शिक्षित रोजगार को राज्य की ओर से आर्थिक मदद देने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई है। आधिकारिक वेबसाइट पर जिन लोगों का नाम पंजीकृत है या जिन बेरोजगार नवयुवकों ने अपना नाम रजिस्टर करवाया है, उन्हें पूरे के पूरे क्षेत्र में मौजूद सरकारी तथा गैर सरकारी नौकरियों की जानकारी यहाँ पर दी जाती है। यहाँ आपको बताना चाहेंगे कि सेवायोजन विभाग उत्तर प्रदेश की तरफ से उत्तर प्रदेश बेरोजगारी भत्ता योजना की शुरुआत की गई ताकि प्रदेश के शिक्षित युवा बेरोजगारों को आर्थिक सहायता व रोजगार के अवसर मुहैया करवाए जा सकें। आधिकारिक वेबसाइट Sevayojan dot U P dot N I C dot in पर यहाँ पर संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सकती है। तथा यहाँ आपको बता दें कि इस योजना को सिर्फ यूपी के मूल निवासियों के लिए रखा गया है तथा कुछ निश्चित समय के लिए ही उन्हें ये बेरोजगारी भत्ता दिया जाता है। नौकरी प्राप्त होते ही इस सरकारी सहायता को बंद कर दिया जाता है। यहाँ पर डाटा आपको दिखाना चाहेंगे कि लगभग सैंतीस लाख छियालीस हजार तीन सौ आठ जो बेरोजगार युवक हैं वो मौजूद हैं इस समय में उत्तर प्रदेश में। लेकिन एक्टिव एम्प्लॉयर्स की अगर बात करते हैं तो उन्नीस हजार सात सौ चौंतीस एक्टिव एम्प्लॉयर्स हैं, लेकिन वैकेंसीज जो हैं वो अभी भी पच्चीस हजार नौ सौ इकसठ वैकेंसीज हैं, जहां पर युवाओं का इंतजार हो रहा है कि पच्चीस हजार नौ सौ इकसठ पद खाली पड़े हैं जहां पर आप नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। किस प्रकार से आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, यहाँ आपको बताना चाहेंगे कि रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए आपकी कम से कम आयु जो है वो 21 से 35 वर्ष होनी चाहिए, आपकी क्वालिफिकेशन 10वीं पास होनी चाहिए, आपके पास आपका आधार कार्ड, पहचान पत्र, निवास प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, आपकी शैक्षणिक योग्यता के सारे के सारे सर्टिफिकेट कि आपने कौन सी यूनिवर्सिटी से किस ईयर में जो है वो कौन सी कक्षा पास की है। आपका मोबाइल नंबर तथा पासपोर्ट साइज फ़ोटो का होना आवश्यक है। आपको केवल आधिकारिक वेबसाइट जहां जैसा कि आपको मैंने बताया था में जाकर अपने नेम को रजिस्टर करवाना है। रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के पश्चात यहाँ आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस नजर आएगा और यहाँ पर आपको इंफॉर्मेशन, जी हाँ, रजिस्ट्रेशन से पहले आपको अपने user ID, password, mobile number, email ID वगैरह सारी की सारी जानकारी यहाँ पर देनी होगी। आपको साथ साथ अपने एजुकेशनल सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस के अगर सर्टिफिकेट है तो भी आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। साथ ही साथ यहाँ पर अगर आपको गवर्नमेंट जॉब के ऑप्शंस भी दिखाई देंगे। अगर आप गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं तो आपकी भर्ती के प्रकार, विभाग, जनपद, पद का प्रकार, सारी की सारी जानकारी यहाँ पर दिखाई देगी। सारी की सारी जानकारी आप लेने के पश्चात आप इस बटन पर क्लिक कर सकते हैं तथा आपके सामने पूरी की पूरी जॉब डिटेल्स खुलकर आ जाएंगी। इसके साथ साथ ही आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आप प्राइवेट जॉब्स के लिंक्स भी ढूंढ सकते हैं। जी हाँ, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस जो है आपको प्राइवेट जॉब्स के लिए दिखाई देगा और यहाँ पर आपको अपनी वेतन सीमा, शैक्षणिक योग्यता, कौन से सेक्टर में आप जॉब करना चाहेंगे, इस ये सारी जानकारी आपको उपलब्ध करवानी है। जी हाँ, इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि कैसे कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, ये आप देख सकते हैं इस इंटरफेस पर आप कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब्स के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। हेल्पलाइन नंबर भी यहाँ पर आपको दिया गया है, गुरु गोविंद सिंह मार्ग, बास मंडी चौराहा, लखनऊ, उत्तर प्रदेश, भारत। जी हाँ, तो आप ईमेल आईडी भी यहाँ पर प्रदान की गई है, सेवायोजन U P at the rate G O V dot in. जी हाँ, ये आपकी ये इनकी ईमेल आईडी है। तो इस प्रकार से आप इन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश बेरोजगारी भत्ता के लिए आप जल्द से जल्द इस योजना का लाभ उठाएं। मिलते हैं ऐसी ही किसी योजना की जानकारी को लेकर बहुत जल्द। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।